राजद के युवराज tejashwi yadav का काफिला सोमवार को सुपौल जा पहुंचा। जिस तरह से tejaswi की सभाओं में भारी भीड़ जुट रही है, कहीं ना कहीं भाजपा और जदयू के लिए खतरे की घंटी है। सत्रह महीने तक नीतीश कुमार के साथ बिहार में सरकार चलाने वाले tejashwi yadav अपने सत्रह महीने के कार्यकाल का ढिढोरा जनता के बीच में जाकर पीट रहे हैं। tejaswi कह रहे हैं कि सत्रह महीनों में उन्होंने चार लाख से ज़्यादा लोगों को सरकारी नौकरी दी, जो अपने आप में रिकॉर्ड है। tejaswi ने 2020 के बिहार विधानसभा चुनाव के दौरान बिहार में 10 लाख बेरोजगार युवाओं को रोजगार देने का वादा किया था। बिहार लोक सेवा आयोग से शिक्षकों की बहाली शुरू हुई, जिसके अंतर्गत दो लाख से ज़्यादा सरकारी शिक्षकों को नियुक्ति पत्र बांटा जा चुका है। इसी को लेकर अब राजद बिहार में लोकसभा चुनाव 2024 और बिहार विधानसभा चुनाव 2025 की तैयारी में जुट गई है। tejaswi जानते हैं कि उनका मुकाबला नरेंद्र मोदी से है और ऐसे में उनके लिए बिहार में सब कुछ आसान नहीं होगा। इसी के तहत अब बिहार में tejashwi yadav अपनी यात्रा पर निकले हैं। प्रथम चरण में वे बिहार के शिवहर, सीतामढ़ी से लेकर बेतिया, मोतिहारी, छपरा, सिवान, गोपालगंज होते हुए आरा, सासाराम, जहानाबाद, गया घूम चुके हैं। जिस तरह से हाजीपुर से लेकर समस्तीपुर तक उन्होंने एक लंबी सड़क यात्रा निकाली और उसमें लाखों की भीड़ उमड़ी, उससे जदयू भाजपा के होश उड़े हुए हैं। tejaswi के पास आधारगत मुस्लिम यादव वोट बैंक है, जो बिहार में कुल वोट का लगभग 30 से 32 परसेंट हो जाता है। 36 परसेंट बिहार में वोट अति पिछड़ा का है। tejaswi भी अपने पिता के उसी फॉर्मूले पर चल रहे हैं। हालांकि tejaswi अपनी सभाओं में कह रहे हैं कि उनकी पार्टी एम वाई यानी मुस्लिम यादव के साथ ही साथ बाप यानी अति पिछड़ा और सामान्य जातियों की है, पर tejaswi की बातों में लोगों को विश्वास नहीं झलक रहा। tejaswi पूरी तरह से यादव मुसलमानों को ही आगे करके चल रहे हैं। जिस तरह से बिहार में सियासत चल रही है, वैसे में tejaswi के लिए सब कुछ इतना आसान नहीं है, पर एक अकेले दम पर बिहार में जिस तरह से अपनी सभाओं में भारी भीड़ tejaswi जुटा रहे हैं, उससे तो एक बात साफ है कि आने वाले लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव में tejaswi मुकाबले में रहेंगे और कहीं भी छोटी सी गलती या प्रत्याशियों के चयन में हुई भूल एनडीए को भारी पड़ सकती है।
Latest खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल Nation Bharat को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि कोई खबर छूट न पाए।